अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Toyota Passo Moda के अंदर आपको स्टैंडर्ड फीचर्स क्या मिलते हैं और मोडा पैकेज के अंदर जो मज़ीद दो वेरिएंट्स आते हैं एस और जी, उनमें क्या फ़र्क होता है। ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ कि मुझे अक्सर लोग जो passo इंपोर्ट करना चाहते हैं पूछते हैं सादी मोडा में जिसको एस कहलाते हैं, जो जी वाली, इसमें क्या फ़र्क है। बेसिकली एस वाली सादी नहीं होती, बहुत थोड़ा फ़र्क है। और ये भी पूछते हैं कि जो नॉर्मल passo है जो कि मोडा नहीं होती और उसमें और इस मोडा में क्या फ़र्क है। तो स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ इसमें आपको स्टैंडर्ड फीचर्स क्या मिलते हैं। नॉर्मल passo के अंदर और passo moda के अंदर आपको जो फ़र्क आएगा सबसे पहले नज़र वो ये है कि इसकी एक्सटीरियर के अंदर इसमें आप देख सकते हैं कि ये लाइट्स हैं जो कि काफ़ी मिलती जुलती हैं मिनी कूपर से, और इसकी ग्रिल फ़र्क है, साथ बोनट और बम्पर का डिज़ाइन फ़र्क है। इसी तरह बाहर से कॉस्मेटिक चेंजेस और भी हैं। पिछली लाइट्स अगर आप देखते हैं तो वो भी फ़र्क है और क्रिस्टलाइज लाइट्स हैं एलईडी स्ट्रिप के साथ। और उसके बाद अंदर जब आप आते हैं तो ये जो ट्रिम्स आप देख रहे हैं अंदर के, उस पर भी टू टोन इंटीरियर आ रहा है और सीट्स भी जो है वो टू टोन है। इसके अलावा उसके अंदर रेड एक्सेंट्स आपको मिल जाएंगे। तो इसमें जो आपको फीचर्स मिलते हैं, सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि आप ये देखिए, ये क्रैश कंट्रोल सेंसर ये आ गया आपका यहाँ पर, ये इसमें स्टैंडर्ड है। इसी तरह लेन डिपार्चर वार्निंग इसमें स्टैंडर्ड है। लाइट्स के अंदर आपकी डी आर एल लाइट्स हैं विद एलईडी प्रोजेक्टर्स। और उसके बाद अगर आप देखेंगे तो push button start, keyless, smart keyless entry, immobiliser वाली चाबी, स्पीडोमीटर के साथ आपका टाकोमीटर भी है, आरपीएम मीटर से यहाँ पर कहते हैं। इसके अलावा इको आइडल इन सब में आता है, across the line traction control है और साथ ही साथ इसके क्रैश कंट्रोल का फीचर आप देख सकते हैं यहाँ पर आ रहा है। Climate control, digital climate control, AC और हीटर है। सोफ़ा सीट्स हैं फ्रंट की विद आर्म रेस्ट, ठीक है। और उसके अलावा ये आप देख सकते हैं कि ये जो आपको अंदर कॉस्मेटिक चेंजेस नज़र आ रहे हैं डिज़ाइनिंग के अंदर। इसके अलावा जो फीचर्स अब आपको मैं बताऊंगा वो बेसिकली फ़र्क होगा मोडा एस और जी में। जो कॉमन फीचर्स हैं वो मैं नहीं बता रहा आपको, जिस तरह के पावर विंडोज़ हैं, पावर स्टीयरिंग है, रिट्रैक्टेबल साइड मिरर्स हैं, फोल्डिंग साइड मिरर्स हैं, ये कॉमन नॉलेज है ऑब्वियसली।
रियर कैबिन टिंटेड है, ये आपको पता ही है, और दो एयर बैग वगैरह, इन पर मैंने फोकस नहीं किया। और भी चीज़ें हैं लेकिन मैं उनको उसकी डिटेल में नहीं जाऊंगा। ये बेसिकली एक गाइड है उन लोगों के लिए, वीडियो उन लोगों के लिए है जो Toyota Passo लेना चाह रहे हैं और वो कंफ्यूज्ड हैं इसके बारे में। Moda S और G में अब बहुत ही मामूली फ़र्क है। सबसे पहले तो एलॉयज़ बाहर से आपको इसमें G के अंदर स्टैंडर्ड मिलते हैं और ये G वेरिएंट है जैसा कि आप देख सकते हैं। इसके अंदर ये एलॉयज़ जो हैं जेन्युइन कंपनी फिटेड ये आते हैं, स्टैंडर्ड ऑप्शन है ये। और ये फॉग लैंप्स जो आप देख सकते हैं ये भी स्टैंडर्ड ऑप्शन है। S के अंदर ये ऑप्शनल है, फॉग लैंप्स भी ऑप्शनल हैं। और G के अंदर कुछ गाड़ियों में आपको G के अंदर जो ऑप्शनल है ये टू टोन ब्लैक टॉप आपको रूफ मिलता है, ये आपको S में ऑप्शन आमतौर पर नहीं नज़र आती, लेकिन ये भी S के अंदर आप ऑप्ट कर सकते हैं अगर आप कंपनी से कहेंगे, या आफ्टर मार्केट भी ये करवा सकते हैं। लेकिन कंपनी से भी आपको ऑप्शन है कि आप एलॉयज़ भी ले लें, फॉग लैंप्स भी ले लें और ब्लैक टॉप भी ले लें। अब ये काफ़ी कंफ्यूजिंग चीज़ है कि फिर जी और एस में क्या फ़ायदा हुआ, क्या फ़ायदा हुआ उसका। आ, बस ये जापानीज़ गाड़ियों में ये इस तरह चीज़ें होती हैं कि जो बेसिक एक पैकेज है उसके अंदर जो दो वेरिएंट्स हैं उसके नीचे वाले वेरिएंट और ऊपर वाले वेरिएंट के अंदर जो नीचे वाले वेरिएंट के फुल स्पेक्स आप लेते हैं तो ऊपर वाले वेरिएंट के बेसिक स्पेक्स के करीब करीब वो आ जाता है, लेकिन फिर भी फ़र्क होता है इसमें। बहुत छोटा फ़र्क जो बाकी रह गया है वो ये है कि जी के अंदर आपको लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील मिल जाएगा। यहाँ पर आपको बटन्स नहीं मिल रहे, यहाँ पर बटन्स जो हैं वो जी के अंदर भी ऑप्शनल हैं। एलसीडी कौन सी है वो भी ऑप्शनल है। जी के अंदर आपको ये गियर नॉब जो है इसमें क्रोम मिल जाएगा, साथ ही ये आप देख सकते हैं कि अंदर डोर हैंडल्स भी क्रोम वाले हैं। इसके साथ ही साथ मैं ये मौका मुझे नहीं मिला, चेक नहीं कर सका, लेकिन मुझे एक क्लाइंट है उन्होंने बताया था कि जो जी वाली मॉडल है इसकी सीट्स थोड़ी सी ज़्यादा कंफर्टेबल हैं, इनमें पैडिंग ज़्यादा है, फोमिंग ज़्यादा है, सॉरी फोम ज़्यादा है। और ये चीज़ मुझे चेक करने का मौका नहीं मिला, मैंने नोटिस नहीं किया था, लेकिन उनको क्योंकि मैंने दोनों गाड़ियाँ दिखाई थी और उनको एक मैंने एस दी थी, उन्होंने बाद में कहा कि जी के अंदर मैंने महसूस किया है एस लेने के बाद कि सीट्स में फ़र्क है, और उन्होंने हमसे रिक्वेस्ट की कि उसको सेल करके तो उनको मोडा जी पैकेज ले दिया जाए। तो ये थी जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास थी और मैंने आपको जो है वो रिले की।
अगर इसमें कोई चीज़ मिस हो गई है आप ज़रूर कमेंट्स में शेयर करें ताकि लोगों को भी आगाही और मेरे इल्म में इजाफ़ा भी हो जाए। उम्मीद है इस वीडियो से आपको काफ़ी फ़ायदा हुआ होगा और इसीलिए हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी वीडियोस आपको मिलती रहें और ये वीडियो ज़रूर शेयर करें उन दोस्तों के साथ जो ये गाड़ी लेने में इंटरेस्टेड हैं, चाहे उनसे ना शेयर करें जो इंटरेस्टेड नहीं हैं कि उनका टाइम वेस्ट ना हो, कीमती वक्त ज़ाया ना हो। और कमेंट्स में हमें ये भी ज़रूर बताएं कि आप नेक्स्ट वीडियो कौन सी देखना चाहते हैं और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, इससे चैनल को ट्रैक्शन मिलती है और मज़ीद लोगों को चैनल ढूंढने में आसानी होती है। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अपना और अपने घर वालों का ख़ास ख्याल रखें। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।